Hey guys, welcome back to my channel. और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी। वैसे रेसिपी देख के तो आप सभी को पता चल ही गया होगा कि कौन सी रेसिपी है, फिर भी मैं बता देती हूँ आप सभी को। तो मैं बनाई हूँ यहाँ पे गुलाब जामुन का रेसिपी है ये, और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। और जिसको पसंद होगा ना गुलाब जामुन, उसके मुँह से तो ज़रूर पानी आ रहा होगा देख के। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छा सा जो हमारा गुलाब जामुन बना है। और मैं ये गुलाब जामुन बनाई हूँ सूजी से और बहुत ही कम सामान से बना है ये। तो फुल वीडियो देखिएगा आप लोग, तभी पता चलेगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तब हम यहाँ पर ये देखिए ले लिए हैं दूध। तो हम यहाँ पर 500 ग्राम दूध लिए हैं, फुल क्रीम दूध है। और गुलाब जामुन के लिए फुल क्रीम दूध का ही यूज कीजिए। तो उसके बाद चढ़ा दिए गैस पे कढ़ाई और डाल दिया हम उसमें दूध। कढ़ाई को गर्म नहीं करना है, सीधा दूध इसमें जो हम डाल देंगे। तो दूध गर्म हो रहा है हमारा, तब तक हम यहाँ पे ले लिए हैं सूजी। ये देखिए बारीक वाला सूजी है और सूजी लगभग यहाँ पे 100 से 150 ग्राम सूजी होगा। देख सकते हैं आप कितना पतला वाला सूजी है, बिल्कुल बारीक वाला सूजी लीजिए। और इधर दूध जो है हमारा उबल रहा है। तो 500 ग्राम दूध के लिए मेजरमेंट का ध्यान रखिए। हम यहाँ पर सूजी लेंगे 100 से 150 ग्राम। दूध को हमें यहाँ पर जला के जो है 500 ग्राम दूध को 400 ग्राम करना है। उसके बाद हम इसमें सूजी डालेंगे। ये देखिए उसके बाद हम ले रहे हैं एक चम्मच घी। और घी हमें पहले ही डालना था, सॉरी मुझे ध्यान नहीं रहा इसलिए मैं बाद में डाल रही हूँ। जब दूध डालने से पहले ही घी डालेंगे। घी डालने से क्या होगा कि चिपकेगा नहीं ये चीज़, जब हम सूजी डालेंगे तो इसमें चिपकेगा नहीं। और साइड साइड से देखिए लग रहा है मलाई, तो इसको इस तरह से छुड़ा ले लीजिए। और सूजी अब हम डालेंगे। 400 ग्राम दूध हमारा बच गया है। तो एक बार सूजी नहीं डालें, धीरे धीरे इसमें जो है सूजी डालना है, लगभग चार तीन से चार बार। और आप देख सकते हैं कि मैं डाल रही हूँ और मिला रही हूँ इसको बार बार, और लम्स नहीं बनना चाहिए इसमें। तो इसी तरह से जो हम सारा सूजी इसमें डाल देंगे और इसको जो है सुखा लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखें, बिल्कुल भी हाई या फिर मीडियम नहीं रखें, ये चीज़ का ध्यान रखिएगा। लो फ्लेम पे सूजी को जो हमें इस तरह से बिल्कुल आटे की डो की तरह तैयार करना है इसको गुलाब जामुन बनाने के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा सारा सूजी हम डाल दिए हैं और हमारा जो है गुलाब जामुन का मिश्रण हो गया है बन के तैयार। आप देख सकते हैं कढ़ाई में बिल्कुल भी ये चिपक नहीं रहा है, छोड़ रहा है। और ये जो घी डाले हैं ना इसके वजह से हो रहा है, तो घी ज़रूर डालें, वो भी दूध गर्म डालने से पहले। तब हम देखिए इसको देख लेंगे, बिल्कुल अच्छे से ये सॉफ्ट हो गया। इसको निकाल लिया हम प्लेट में रख देंगे ठंडा होने के लिए। और इधर हम ले लेंगे चाशनी बनाएंगे। चाशनी के लिए डाल दिए हम यहाँ पर 3 कप पानी, 1 कप सूजी था तो 3 कप पानी डाले हैं। और यहाँ पर जो हम ये हमारा ठंडा हो गया है, बिल्कुल ठंडा ना करें गुलाब जामुन का मिश्रण। और इसको हथेली की हेल्प से ऐसे इस तरह से जो इसको मिला लीजिए, जैसे बिल्कुल आटे का डो तैयार करते हैं ना वैसे ही इसको जो है करना है, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए। ये देखिए उसके बाद हम लेंगे मीडियम साइज़ का या फिर जितना बड़ा छोटा आप बनाना चाहते हैं गुलाब जामुन उतनी बड़ी लोई। और इसको देखिए इस तरह से गोल गोल कर लेंगे, बिल्कुल अपने हथेलियों की हेल्प से इसको जो है घुमा लेंगे अच्छे से।
तो उसके बाद हमें देखिए हमारा पानी हो गया है गर्म। तो जैसे कि हम बताए 3 कप हम लिए थे पानी, तो इसमें डाल दिए हम 1 कप चीनी और उसके बाद हम डाल देंगे 2 से 3 जो है इलायची इसमें तोड़ के। इलायची का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है gulab jamun में, तो आप ज़रूर डालें gulab jamun. तो लीजिए फ्रेंड्स हमारा ये देखिए हो गया है सारे gulab jamun बन के तैयार। और यहाँ पे लगभग 13 से 14 gulab jamun जो है वो हमारा बना है और बहुत ज़्यादा छोटा नहीं है, ये आप देख सकते हैं मीडियम साइज़ है। और एक लंबाई में भी हम बना दिए हैं यहाँ पे। तो जैसे पसंद हो आपको, आप वैसे बना सकते हैं, लंबाई या फिर गोल में। ये देखिए तो क्यों फ्रेंड्स है ना बनाना बिल्कुल आसान gulab jamun और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ऐसा नहीं है कि ये अच्छा नहीं लगता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तब हम यहाँ पर चढ़ा दिए हैं गैस पे, ये देखिए एक बर्तन और डाल दिए हैं उसमें तेल। और ये देखिए एक छोटा सा हम इसमें डाल के देखे हैं तो कि तेल कितना ज़्यादा गर्म है, तेल ज़्यादा गर्म है, हम इसको ठंडा कर लेंगे। और उसके बाद हम देखिए गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा, हाई नहीं रखना है ना ही मीडियम, लो फ्लेम पे। ये देखिए उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक एक करके gulab jamun और इसको हमें जो है तल लेना है, फ्राई करना है तेल में। तो देखिए फ्रेंड्स हम पैन चढ़ाए थे, पैन में अच्छे से नहीं बन रहा था, जल रहा था। तो उसके बाद हम चढ़ा दिए हैं कढ़ाई और कढ़ाई में ये अच्छे से बनता है तो कढ़ाई में ही आप लोग ज़रूर बनाइएगा। और उसके बाद एक एक करके जो है हम इसमें डाल देंगे। एक साथ आप 4 से 5 डाल सकते हैं, वैसे बर्तन के ऊपर डिपेंड करता है कितना बड़ा बर्तन है, उस हिसाब से आप इसमें जो है डाल सकते हैं, इसको छान सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल गैस का फ्लेम लो है और डालने के साथ तुरंत नहीं पलटना है, ये अपने आप ही ऊपर आने लगेगा। आप देख सकते हैं कि कलर इसका चेंज हो गया एक साइड, तब हम इसको जो है पलटे हैं। देख सकते हैं थोड़ा सा जो है ये चिपका हुआ था ना, सटा हुआ, इसीलिए ये आपको लग रहा होगा कि थोड़ा सा जल गया है, लेकिन जला नहीं है, थोड़ा सा ये हुआ है ब्राउन। तो हमको जो है इतना ही इसको जो है करना है और लो फ्लेम पे ही इसको सेके, नहीं तो ये जो है अंदर से कच्चा रहेगा। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक देखिए इसको जो है हमें सेकना है। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है हमारा, बिल्कुल फूला फूला सा। और ये देखिए तब हमारा हो गया है बन के तैयार gulab jamun 5। तब हम इसको जो है निकाल लिए हैं और इधर चाशनी भी हमारा तैयार है, ये देख सकते हैं आप। चाशनी में खोलते हुए चाशनी में डालना है इसको, वैसे नहीं ठंडा में नहीं डालना है। देखिए इधर हम छानेंगे और तुरंत चाशनी में डुबो देंगे। ये भी gulab jamun भी होना चाहिए गर्म और चाशनी भी, दोनों चीज़। और चाशनी एक तार दो तार की नहीं बनानी है, बिल्कुल जो है तेल की चिपचिपाहट के जैसे चाशनी हमें बनाना है। और ये खोलते हुए उसमें हम डाल देंगे और उसके बाद एक उबाल आने देंगे और गैस कर देंगे हम तुरंत बंद। ये देख, देख सकते हैं फ्रेंड्स। और थोड़ा सा उलट पलट इसको कर दीजिए। देखिए एक उबाल आई और हम गैस कर देंगे तुरंत बंद और इसको ढक के हम छोड़ देंगे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए। ये देखिए और ये लीजिए फ्रेंड्स, वाह कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, देख सकते हैं आप। और इसमें जो है 10 से 15 मिनट रखने के बाद देख सकते हैं आप gulab jamun का साइज़ भी थोड़ा सा बढ़ गया है, इसके अंदर रस चला गया है बिल्कुल अच्छे से।
और बिल्कुल मैं हलवाई के स्टाइल में जो है gulab jamun बनाई हूँ। हलवाई लोग भी ऐसे खोलते हुए चाशनी में ही gulab jamun को डालते हैं। तो आप ऐसे ही जो है बनाइएगा, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया लग रहा है हमारा gulab jamun. और स्पंजी भी कितना बना है, आप देख सकते हैं। इसको हम दबा के भी दिखा रहे हैं, अंदर से कट करके भी दिखा रहे हैं। वाह, मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। वैसे मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है gulab jamun, लेकिन मेरे बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद है, वो लोग खाते हैं gulab jamun. देखिए अंदर से कितना बढ़िया लग रहा है, बिल्कुल भी नहीं लग रहा होगा कि ये सूजी का gulab jamun है। और थोड़ा सा इसके ऊपर हम डाल देंगे देखिए रस। और फ्रेंड्स चाशनी बनाने में जो है मुझे यहाँ पर लगभग लगा है 20 से 25 मिनट। और चाशनी का जो है ध्यान रखिएगा, चाशनी जो है एक तार दो तार का नहीं बनाना है। जैसे थोड़ा सा उंगली पे लगा के देखिएगा और जैसे तेल चिपचिपाता है ना, उसी तरह से जो है थोड़ा चिपचिपाहट होगा हाथ पे और गैस कर दीजिएगा। बंद बंद नहीं करना है, लो फ्लेम पे रखिएगा, क्योंकि फिर हमें उसी में गर्म में ही डालना है gulab jamun को। और चाशनी में अगर आपके पास केसर है तो एक दो धागे केसर का भी आप इसमें जो है डाल सकते हैं, उससे और भी अच्छा कलर आएगा और टेस्ट भी। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा वर्ल्ड बेस्ट gulab jamun जो है वो हो गया है बनके तैयार। तो कैसी लगी आप सभी को मेरी ये रेसिपी, ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए, कोई नहीं कहेगा कि ये सूजी का gulab jamun है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल जो है हमारा gulab jamun हो गया है। रेस्टोरेंट कहिए या फिर हलवाई स्टाइल में। और टेस्ट इतना बढ़िया लगता है ना कि आप पूछिए मत, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, कोई नहीं कहेगा ये सूजी का gulab jamun है। तो जब भी हो कोई फंक्शन पार्टी या फिर हो मन ऐसे ही मीठा खाने का, तो आप लोग मेरी ये gulab jamun की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बेहद पसंद आएगी। और बच्चे बड़े हर किसी को पसंद आया, मेरे बच्चे को तो बहुत ज़्यादा पसंद आया और मेरे घर में हर कोई बहुत ही मन से खाए थे ये gulab jamun को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। और एक बात मैं और कहना चाहूँगी कि चाशनी का जो है थोड़ा ध्यान रखें, अगर नहीं आता समझ में तो चाशनी जो है थोड़ा जलने के बाद उसका कलर भी चेंज हो जाता है, तो आप उसके अकॉर्डिंग भी गैस का जो गैस बंद कर सकते हैं, चाशनी को जो है बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा चाशनी को मोटा नहीं करना है, पतला रखना है। और देखिए कितना बढ़िया हमारा gulab jamun हो गया है बन के तैयार, कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो इसी बात पे चलिए कर लीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को कर लीजिएगा प्रेस। इससे होगा क्या, मेरा सारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाएगा। और इसी तरह की नई नई रेसिपी देखने के लिए फॉलो कीजिए मेरे इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पेज पे, फेसबुक आईडी भी है मेरी kanchan yadav, तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं वहाँ पर भी। तो चलिए इसी बात पे कर लीजिएगा मेरे वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा शेयर। और ये देखिए यहाँ पर जो है लंबाई वाला जो हम बनाए थे, लंबा वाला, ये भी देखिए कितना स्पंजी बना है, यहाँ पे दबा पे दिखा रहे हैं आपको दबा। चलिए मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, बाय।